सो गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप google pay यूज़ करते हैं और google pay के अंदर आपको जब भी आप किसी को मनी ट्रांसफ़र करते हैं, पैसे भेजते हैं, तो आपके सामने आ जाता है your money has not been debited, you have exceed the bank limit for this payment, to try with a smaller amount, check UPI limit per bank. तो आपको यहाँ पर ये एरर आ जाता है, आप पैसे नहीं भेज सकते हैं। तो आपको क्या करना है, इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। तो इसका सॉल्यूशन क्या है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको अपने google pay को ओपन करना है। तो ये मेरा google pay है, तो इसको ओपन कर लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, अपनी एरर को सही करने के लिए ऊपर आपको प्रोफाइल देखने को मिल रही है, प्रोफाइल पर क्लिक करिए। देन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कुछ इस तरह से इंटरफेस। अब यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है बैंक अकाउंट। अब यहाँ पर बैंक अकाउंट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप बैंक अकाउंट पर क्लिक करेंगे देन उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है आपको, जितने भी अकाउंट आपके ऐड होंगे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। अब जिस भी अकाउंट में आपको प्रॉब्लम आ रही है उस अकाउंट को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। सपोज कर लीजिए मुझे इंडसइंड बैंक का जो मेरा अकाउंट है इसमें प्रॉब्लम आ रही है, तो यहाँ पर इसको सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद कुछ इस तरह से आपके सामने ये इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, ऊपर थ्री डॉट देखने को मिल रहे हैं राइट साइड में, इस थ्री डॉट पर आपको क्लिक कर देना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है थर्ड नंबर पर रिमूव अकाउंट का। यहाँ से आप इस अपने अकाउंट को रिमूव कर दीजिए इस पर क्लिक करके, मतलब आप google pay से अपने अकाउंट को हटा दीजिए। यहाँ से आप रिमूव कर दीजिए, रिमूव पर क्लिक करके। देन उसके बाद आपको क्या करना है, रिमूव करने के बाद फिर से आपको जो है उसी सेटिंग के अंदर आना होगा। अब सपोज कर लीजिए रिमूव आपने कर दिया है, फिर ओपन करना है google pay, सेम काम करना है, प्रोफाइल पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर बैंक अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करिएगा, ऐड बैंक अकाउंट में आइएगा और यहाँ से अपने अकाउंट को सिलेक्ट कर लीजिए। जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है वो अकाउंट फिर से आप जो है यहाँ पर ऐड कर लीजिएगा और फिर ट्रांसफ़र करके देखिएगा अपनी मनी जो है, फिर आपके जो पैसे हुए हैं ट्रांसफ़र हो जाएंगे, फिर आपको वो एरर देखने को नहीं मिलेगा। यही इसका एक सोल्यूशन है। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस बस आज के वीडियो में तो इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.